नमस्कार किसान भाइयों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूं मध्य प्रदेश में मौसम के बारे में जानकारी। मध्य प्रदेश में कैसा रहेगा मौसम? मौसम विभाग द्वारा बताया गया है कि मध्य प्रदेश में बारिश का दौर जारी है। बीते एक हफ्ते से प्रदेश भर में कई जगहों पर छिटपुट बारिश का दौर जारी था, लेकिन अब मौसम विभाग ने भारी बारिश का अलर्ट जारी कर दिया गया है। मौसम विभाग की माने तो अगले बहत्तर घंटे प्रदेश में जमकर बारिश होने का अनुमान है। मौसम विभाग ने प्रदेश के 31 जिलों में भारी बारिश का अलर्ट जारी कर दिया गया है। इनमें जिले इस प्रकार हैं: विदिशा, रायसेन, सीहोर, नर्मदापुरम, बैतूल, बुरहानपुर, खंडवा, देवास, नरसिंहपुर, छिंदवाड़ा, सिवनी, बालाघाट, पांढुर्णा पांढुर्णा, भोपाल, राजगढ़, हरदा, खरगोन, बड़वानी, झाबुआ, धार, इंदौर, रतलाम, शाजापुर, आगर मालवा, डिंडौरी, कटनी, जबलपुर, मंडला, दमोह, सागर, छतरपुर जिलों में जो है भारी बारिश का अनुमान जताया गया है। और किसान किसान भाइयों, मौसम विभाग की माने तो यहाँ अगले 24 घंटों के अंदर 8 इंच तक बारिश हो सकती है, मौसम विभाग द्वारा बताया गया है। और किसान भाइयों, जिला विदिशा में दो घंटे लगातार बारिश होने से तबाही का मंजर नजर आया। जिले की सड़कें जो है लबालब भरी रहीं और दुकानों में जो है पानी अंदर घुस गया। और किसान भाइयों किसान भाइयों अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और वीडियो अच्छा नहीं लगे तो डिसलाइक जरूर करें किसान भाइयों। और किसान भाइयों, हमारे चैनल के लिए कोई सुझाव है तो वो ज़रूर दें किसान भाइयों। धन्यवाद किसान भाइयों।